Hello to everyone, this is Avid Academy Ranchi and welcome to your daily dose of current affair. We are starting this series with a very terrible news कि टेरर अटैक हुआ है हमारे इंडियन आर्मी के कॉन्वॉय के ऊपर, जिसमें कि हमारे पाँच सोल्जर जो हैं वो शहीद हो गए हैं। ये attack Poonch sector in Jammu and Kashmir में हुआ। इस अटैक में ग्रेनेड्स से अटैक किया गया, जिसमें कि हमारा जो ट्रक था उसमें आग लग गया, जिसके वजह से हमारे सोल्जर जल करके मर गए। इस पूरे जो घटना थी इसकी जिम्मेदारी पीएएफएफ ने लिया है, यानी कि पीपल एंटी फासिस्ट फ्रंट ने लिया है। इस ऑर्गेनाइजेशन को भी थोड़ा सा देख लेते हैं। ये पाकिस्तान से ऑपरेट करता है भारत के खिलाफ। इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि वो कश्मीर को पाकिस्तान के साथ मर्ज करना चाहता है। इसे कहा जाता है कि ये लश्कर तैयबा का ऑफशूट है, क्योंकि बहुत सारे सैंक्शंस लग गए थे लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद के ऊपर, इसीलिए उन सारे सैंक्शंस को बाईपास करने के लिए 2020 में पीएएफएफ की स्थापना की गई। नाउ एक बात क्लियर है, जिस तरह से भारत ने पुलवामा अटैक का रिवेंज लिया था, उसी तरह से इस अटैक का भी भारत रिवेंज ले सकता है। इन द अपकमिंग डेज हम लोग ये सुन सकते हैं कि कुछ अटैक भारत पाकिस्तान के ऊपर कर रहा है, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा अटैक था। आप पाँच हमारे जवानों को ऐसे जिंदा जला नहीं सकते हैं, इसका रिटेलिएशन भारत को देना होगा। Now moving toward the next topic. Now in the second topic let's talk about UNICEF estimate. UNICEF का ये कहना है कि पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, यानी कि South Asia में 29 करोड़ child brides प्रेजेंट हैं। 29 करोड़ बच्चों का जो 18 से कम के हैं उनकी मैरिज हो जा रही है। ये बहुत ही बड़ा नंबर है। अगर परसेंटेज में बात करें तो 45% ऑफ चाइल्ड मैरिज जो दुनिया में होती है वो South Asia में हो रही है चाइल्ड की। नाउ ये एक ग्रेव कंसर्न का पॉइंट है और इसीलिए यूनिसेफ क्या कर रहा है, रीजनल फोरम को ऑर्गेनाइज कर रहा है, जिसमें कि इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान ये सब ज्वाइन करेंगे और डिस्कस करेंगे कि प्रॉब्लम क्या है, क्यों ये चाइल्ड मैरिज हो रहा है। पर प्रॉब्लम तो बहुत सिंपल है, फाइनेंशियल स्ट्रेन लगता है पेरेंट्स के ऊपर, इसीलिए वो क्या करते हैं, चाइल्ड मैरिज करा देते हैं। और यही यूनिसेफ का भी कहना है। और उसके साथ साथ यूनिसेफ ये भी जोड़ रहा है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बाद जब एडुकेशन रुक गया था तो और ज़्यादा चाइल्ड मैरिजेज होने लगे। जो यूनिसेफ के रीजनल डायरेक्टर हैं उनका एक सिंपल पॉइंट है कि अगर आप चाइल्ड मैरिज करा रहे हैं तो बच्ची की जो लर्निंग है वो रुक जाती है, हेल्थ के ऊपर डायरेक्ट प्रभाव पड़ता है और पूरा जो फ्यूचर है वो कॉम्प्रोमाइज हो जाता है। अब मेरा ये मानना है कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो है वो अवेयरनेस क्रिएट करने से होगा। यही प्रॉब्लम हर एक पेरेंट को बताना जरूरी है कि उनके बच्चे के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा और उनके जो बच्चे हैं वो उनके ऊपर बोझ नहीं है, वो एक एसेट है और ये पॉइंट डोला अख्तर जो 18 वर्ष की एक्टिविस्ट है बांग्लादेश से, उनका भी यही कहना है कि girls are not burden on parent but they are an asset. Now moving toward the next topic. Now let's move toward our third topic. Twitter ने क्या किया है, blue tick हटा दिया है, चाहे वो एथलीट का अकाउंट हो, चाहे वो पॉलिटिशियन का अकाउंट हो, चाहे वो एक्टर का अकाउंट हो। ट्विटर का सिंपल ये कहना है कि अगर आप वेब पर यूज कर रहे हैं ट्विटर को तो सिक्स फिफ्टी रुपीज़ पर मंथ दीजिए, या फिर आप नाइन हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ दीजिए। अगर आप मोबाइल सिस्टम पर यूज कर रहे हैं तभी आपको blue tick मिल पाएगा। चौदह साल पहले blue tick का कॉन्सेप्ट लाया गया था ट्विटर के द्वारा, ताकि जो इम्पर्सोनेशन है उसको रोका जा सके, ताकि जो मिस इन्फॉर्मेशन फैलाया जाता है उसको रोका जा सके। बट अब इसके लिए आपको मनी पे करना पड़ेगा और इसी के वजह से बहुत सारे जो ट्विटर यूजर हैं वो अपना ग्रीफ, अपना पेन जो है वो ट्विटर पर लिख के जता रहे हैं कि जो इलॉन मस्क कर रहा है वो गलत कर रहा है। बट मेरा ये मानना है कि जो कर रहा है वो सही कर रहा है, क्योंकि वो सिंपल इकोनॉमिक्स की थ्योरी को फॉलो कर रहा है। वो जान रहा है कि ट्विटर का डिमांड है और अगर किसी भी चीज का डिमांड है तो उसको इन्फ्लेट करो, उसका पैसा बढ़ा दो, और वही क्या कर रहा है इलॉन मस्क कर रहा है। नाउ अगर किसी को प्रॉब्लम है इस पॉइंट से तो वो क्या कर सकता है, ट्विटर को छोड़ करके दूसरे प्लेटफॉर्म पर चल जा सकता है जो कि इंडियन बेस्ड है, जैसे कि कू प्लेटफॉर्म। हमारे प्रधानमंत्री भी इस प्लेटफॉर्म पर मौजूद हैं। हम लोग क्या कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग कंज्यूमर हैं, हमारा एक कंज्यूमर बेस है, हम किसी भी कंपनी को ट्विटर जैसा बना सकते हैं। और क्यों नहीं हम लोग कू जैसे कंपनीज को हेल्प कर रहे हैं और उस कंपनी को ही ट्विटर के लेवल तक ले जाए। ना ये तो समय बताएगा कि क्या होगा। Let's move toward the next और फोर्थ टॉपिक। Let's see कि हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं S Jaishankar, वो कौन से कंट्री के दौरे पर विजिट कर रहे हैं। You can see out here from the first April till 29 April ये सेंट्रल अमेरिकन और latin American कंट्रीज को विजिट करने वाले हैं। You can see out here in this map, ये आप देख रहे हैं ना, ये गुयाना है, ये ब्राजील के ऊपर वेनेजुएला के बगल का कंट्री है। यहाँ पर सबसे पहला विजिट इनका होने वाला है। उसके बाद फिर ये विजिट करने वाले हैं डोमिनिकन रिपब्लिक को। You can see out here, ये डोमिनिकन रिपब्लिक है वेनेजुएला के ऊपर। ये कैरेबियन के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है, ये कैरेबियन सी हो गया यहाँ पर। इसके बाद फिर वो पनामा विजिट करेंगे, दिस इज पनामा, और उसके बाद फिर वो कोलंबिया विजिट करेंगे। ये सारे कंट्रीज आपके upsc prelims के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी का टॉपिक है। कोई भी कंट्री अगर S Jaishankar विजिट कर रहे हैं या प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट विजिट कर रहे हैं, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप मैप वर्क इसका जरूर करें और अगर इस विजिट से कुछ ठोस चीज निकल के आ रहा है तो उसे भी हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी तो ये बस विजिट कर रहे हैं। Okay, that's it for this video. I hope you like this video. If you like this video, please like, share and subscribe. Thank you.